मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं वृश्चिक राशि स्कॉर्पियो के मंथली राशिफल के बारे में कि नवंबर का महीना वृश्चिक राशि का कैसा जाने वाला है, कैसी रहेगी धन की, स्वास्थ्य की, उनके परिवार के, उनके दाम्पत्य जीवन के, उनके रिलेशन की स्थिति, उनके व्यापार की, नौकरी की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में डिटेल में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हेल्थ के बारे में वृश्चिक राशि की जान लेते हैं। तो हेल्थ में बुध और शुक्र दोनों ही ग्रह बैठे हुए हैं और शुक्र मंगल की राशि वृश्चिक राशि में बैठे हैं, बुध भी मंगल की राशि वृश्चिक राशि में नवंबर में बैठे हैं। तो ये स्थिति कदापि हेल्थ के लिए अच्छी नहीं कही जा सकती। तो कहीं ना कहीं एक तारीख से लेकर सात नवंबर तक आपको एलर्जी की समस्या रहेगी और थोड़ा इन्फेक्शन की प्रॉब्लम रह सकती है, कहीं ना कहीं त्वचा संबंधी रोगों की शुरुआत हो सकती है। तो कुल मिला के ये जो सात दिन है आप हेल्थ में थोड़ा परेशान रहेंगे। हाँ, आपका मोबाइल, लैपटॉप में खराबी हो सकती है, उसमें आपका खर्चा हो सकता है, आपके पैसे या आपकी कोई गोल्ड सोने की चीज़ चोरी हो सकती है या धनहानि हो सकती है। तो भाई ये जो सात दिन है भीड़ भाड़ वाली जगह पे वृश्चिक वाले ना जाएं, वृश्चिक राशि वाले ना जाएं, नहीं तो आपको नुकसान होने की पूरी संभावना है। आठ तारीख से और तीस नवंबर में शुक्रदेव ट्रांजिट कर जाएंगे धनु राशि में, ये इनकी मध्यम राशि है। तो कहीं ना कहीं आपके द्वितीय भाव में जैसे ही शुक्रदेव ट्रांजिट करेंगे, नया शौक आप पे जागृत होगा, आप कुछ यूट्यूब चैनल बनाने लगेंगे या फिर आपके अंदर कला, नृत्य, संगीत का शौक जागृत होगा, उसमें कुछ करेंगे, या फिर आप कोई वीडियो बनाने लगेंगे, कुछ कला संगीत में करने लगेंगे, यानी कुछ ना कुछ कलात्मक शैली वाला आपका नेचर हो जाने वाला है और हेल्थ भी अच्छी रहेगी। तो आठ तारीख के बाद आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी रहेगी, बल्कि कॉन्फिडेंस इतना ज़्यादा होगा कि आप अपना कुछ ना कुछ शुरुआत करेंगे। धन की स्थिति, फाइनेंस की स्थिति वृश्चिक राशि की देखा जाए तो पूरा नवंबर का महीना एक तारीख से लेकर तीस नवंबर तक बृहस्पति देव वक्री रहेंगे। तीन बड़े लाभ आपको देंगे। जी हाँ, एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन बड़े लाभ वृश्चिक राशि वालों को मिलेंगे। पहला, अचानक या तो संतान या पार्टनर से कुछ धन का लाभ, कोई गिफ्ट का लाभ, कुछ ना कुछ हेल्प आपको मिलती हुई नजर आएगी नवंबर के महीने में। दूसरा, ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट से कुछ आपको लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। तीसरा, विदेश से संबंधित व्यक्ति से कोई लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। वैसे भी वृश्चिक राशि के लिए नवंबर का महीना फाइनेंशियली बहुत ही अच्छा रहने वाला है। बात करें वृश्चिक राशि के परिवार भाव के बारे में, तो परिवार भाव की स्थिति भाई दो भागों में बढ़ती है। पहला, एक तारीख से पंद्रह नवंबर तक माता पिता को हेल्थ के इशू रह सकते हैं, यानी कि माता पिता को थोड़ा हेल्थ के प्रॉब्लम, उनको डॉक्टर को दिखाने जाना पड़ सकता है आपको। साथ ही साथ जो घर के अंदर काम कर्मचारी हैं, जो आपके घर का काम करते हैं, काम वाली बाई है, उनसे संबंधित बड़ा प्रॉब्लम आपको पंद्रह नवंबर तक सहना पड़ सकता है। सोलह से तीस स्थिति, तीस नवंबर तक स्थिति सब नॉर्मल है, जो भी परिवार में टेंशन थी वो सॉर्ट आउट होती हुई नजर आएगी। बात करें वृश्चिक राशि की संतान की, चाहे छोटी संतान है चाहे बड़ी संतान है, और पंचम भाव के स्वामी गुरु है और गुरु इस समय वक्री हो रखे हैं और सप्तम भाव में विराजमान है, यानी केंद्र में बैठे हैं। एक तारीख से लेकर 30 नवंबर तक छोटी संतान का विद्या या खेल या किसी एक्टिविटी में मेडल उनको मिलेगा, एप्रिसिएशन मिलेगा, विद्या में अच्छा परफॉर्मेंस नवंबर में दिखता होता हुआ नजर आएगा। बड़ी संतान है जिनकी उम्र 18 से ऊपर है, उनके करियर में पद प्रमोशन के योग, अच्छे इंस्टीट्यूट में सिलेक्शन के योग नजर आ रहे हैं। सा, साथ ही साथ अच्छा खासा बड़ी संतान को धन पद का लाभ भी नवंबर में होता हुआ नजर आएगा। तो बड़ी हो चाहे छोटी संतान हो, दोनों के लिए कहीं ना कहीं चीज़ें अच्छी है, लेकिन एक हानि भी है बड़ी संतान की कि आपको नवंबर के महीने में भीड़ भाड़ वाली जगह पे गोल्ड या सिल्वर की चेन नहीं पहननी है, क्योंकि वस्तु चोरी हानि के भी योग बन रहे हैं। अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट विद्यार्थी के बारे में। तो विद्यार्थी का एक हानि और एक लाभ के योग कहीं ना कहीं नवंबर में बन रहे हैं। सबसे पहले हम लाभ के बारे में बात करें तो करियर विद्या में किसी इंस्टीट्यूशन से कोई रिप्लाई आएगा जिसके लिए आप अपने दोस्तों में इंस्टीट्यूट में मिठाई बांटने वाले हैं। कोई काम आपका नवंबर में सफल होता हुआ नजर आएगा। हानि के बारे में स्टूडेंट के बारे में बात करें तो नवंबर में कंप्यूटर, मोबाइल या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस अचानक खराब होगा, उसमें मोटा खर्चा आपका आ सकता है। तो कुल मिला के एक अच्छा भी और एक आपके लिए खराब भी है। बात करें वृश्चिक राशि के दाम्पत्य जीवन के बारे में, तो दाम्पत्य जीवन में देखा जाए तो कहीं ना कहीं गुरु वक्री हो रखे हैं। तो गुरु वक्री होने के कारण एक तारीख से लेकर 30 नवंबर के बीच में चाहे आपके पति पत्नी हो, चाहे आप लव पार्टनर हो, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के करियर में अचानक उछाल आ जाएगा गुरु वक्री से। नवंबर के के महीने में पार्टनर को पद धन का लाभ होगा या फिर नई नौकरी का उनको लाभ होगा, नई जिम्मेवारी उनको कार्य क्षेत्र में मिलेगी, नई जगह से अच्छे पैकेज में नौकरी मिलती हुई नजर आएगी। पार्टनर के साथ में नवंबर में नदी पहाड़ों की या तीर्थ यात्रा भी लिखी, तो पति पत्नी या प्रेमी प्रेमिका दोनों के रिलेशनशिप के लिए, दोनों के बाउंडेशन के लिए, दोनों के करियर के लिए कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के लिए नवंबर का महीना अच्छा है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वाले उनकी जो नौकरी करते हैं। तो नौकरी में अगर देखा जाए तो नौकरी भाव के स्वामी मंगल है, मंगल नवम भाव में बैठे, तो कहीं ना कहीं एक तारीख से लेकर और 10 नवंबर के बीच में कहीं ना कहीं आपकी सेल तो अच्छी रहेगी, लेकिन किसी से वाद विवाद हो सकता है, सीनियर बेफालतू में आपसे नाराज हो सकते हैं। तो 10 तारीख तक आप महसूस करेंगे कि सीनियर बात बात में आपको सुना रहे हैं, बात बात में आपकी कमियां निकाल रहे हैं। तो 10 तारीख तक ऐसी स्थिति रहेगी। 11 तारीख से लेकर और 30 नवंबर तक काम के सिलसिले में आपको दूसरे शहर की यात्रा करनी पड़ सकती है, लेकिन आपकी सेल नवंबर में काफ़ी अच्छी रहेगी, हाई रहेगी, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। कहीं ना कहीं सीनियर भी आपसे चिढ़ते हुए नजर आएंगे।
और अब बात कर लेते हैं उन लोगों की जो वृश्चिक राशि वाले अपना व्यापार करते हैं, अपनी दुकान चलाते हैं, उनका नवंबर का महीना कैसा रहेगा। तो कहीं ना कहीं दो भागों में बढ़ता है। एक तारीख से लेकर और पंद्रह नवंबर तक व्यापारियों का देखा जाए तो सूर्य यहाँ पर तुला राशि के हैं, तुला राशि में सूर्य नीच के होते हैं मित्रों। तो ऐसे में सरकारी कोई परेशानी का आपको सामना करना पड़ सकता है, कोई जीएसटी का या टैक्स का कोई रहा सहा कोई पुराना हिसाब आपके सामने आ सकता है, वो आपको भुगतान करनी पड़ सकती है। सरकारी दफ्तर के चक्कर आपको लगाने पड़ सकते हैं और काम भी पंद्रह नवंबर तक आपका मंदा ही रहने वाला है। सोलह तारीख से तीस नवंबर में सूर्यदेव वृश्चिक राशि में चले जाएंगे, अच्छी पोजीशन में हो जाएंगे सूर्यदेव, तो काम में तेजी आएगी, नया कोई प्रोजेक्ट आपको मिलता हुआ नजर आएगा और नया काम कोई आप अपने काम में ऐड करने वाले हैं, कोई नया आइडिया आपको आएगा उसमें इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो कुल मिला के सोलह तारीख के बाद काम की स्थिति काफ़ी अच्छी रहेगी। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बात इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।